Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज हम terrarium बनाना सीखेंगे। तो ये जो आप पॉट देख रहे हैं, ये आपको जो है जहाँ एक्वेरियम की शॉप्स होती हैं या गिफ्ट शॉप में इजीली मिल जाता है। हंड्रेड से वन फिफ्टी के बीच में आपको ये मिल जाएगा, इतना, इतने साइज़ का पॉट। मेरे पास जो है ये पहले का ही पड़ा हुआ था। तो आप इसे किसी भी कांच के बाउल में बना सकते हैं या जो कांच के बड़े कप्स होते हैं उनमें भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले जो है इसमें कोई होल नहीं है, तो हमने क्या करना है, कुछ ग्रेवल्स ले लेने हैं। ये जो मोटी वाली बजरी होती है कंस्ट्रक्शन में यूज़ होती है, हाउस कंस्ट्रक्शन में, तो वो मैंने ली है। तो सबसे पहले सबसे नीचे वाली लेयर हमने जो है इसकी बनानी है, ताकि जो जब भी हम इसमें वाटरिंग करें तो जो है नीचे ये स्टोन्स जो हैं एक्सेस वाटर होल्ड कर लें और प्लांट में ज़्यादा प्लांट्स की रूट्स में हमारे वाटर जो है खड़ा ना रहे। आप इसमें जो वाइट चिप्स आती है स्टेशनरी की शॉप्स में मिल जाती हैं, वो भी डाल सकते हैं। ऐसे भी डालेंगे तो ये ज़्यादा बेटर रहता है, क्योंकि ये जो है कूल भी रखते हैं हमारी सॉइल को। तो अब आप कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लें, ये मैंने ऐसे लिया है, तो हम इसके ऊपर इसे रख देंगे, क्योंकि हमने जो है ऊपर जो है सॉइल की लेयर बनानी है, सैंड की लेयर बनानी है, तो मिट्टी जो है हमारी स्टोन्स में ना जाए। तो हम क्या करेंगे, एक लेयर जो है इसकी, इससे जो है कॉटन के कपड़े से कवर कर लेंगे, ताकि हमारी सॉइल जो है स्टोन्स में ना जाए। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो है देख रहे हैं आप, ये है बर्न्ट कोल, जो लकड़ी का जला हुआ कोयला होता है, इसे हम इसके ऊपर रखेंगे। इसके जो है दो फ़ायदे होंगे, एक तो ये सॉइल को कूल रखेगा और दूसरा ये जो हमारे प्लांट्स लगाने हैं हम हमने इसमें, उनमें जो है फंगस लगने से भी बचाएगा। तो ये तो मेरे घर में ही थे, अगर आप लकड़ियाँ वगैरह जलाते हैं चूल्हे से तो ये निकल आते हैं, तो मैंने उन्हीं का यूज़ किया है। वैसे मार्केट में भी ये इजीली मिल जाएंगे आपको। तो अब हमारी जो है कोल की लेयर लग चुकी है, तो अब हम जो है इसमें सैंड की लेयर लगाएंगे। ये जो है हाउस कंस्ट्रक्शन में यूज़ होती है वो वाली सैंड है, मोटी वाली सैंड हो जिसमें थोड़े थोड़े बजरी के जो टुकड़े होते हैं वो भी डालेंगे, वो भी अच्छी रहेगी। अगर ये वाली है आपके पास तो आप इसे जो है इसे भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, जो हमारा जो एक्सेस वाटर है जो है सैंड जो है सोक कर लेगी। अगर बाई चांस हमसे जो है एकदम इसमें जो है पानी पड़ जाता है तो सैंड सारा सोक कर लेगी।
तो ये आप ज़रूर इसमें एक लेयर बनाएं इसकी सैंड की। तो अब हमने जो है अपनी मेन जो पॉटिंग सॉइल है उसकी लेयर लगानी है। तो इसमें जो है मैंने वन पार्ट जो है अपने नॉर्मल गार्डन सॉइल डाली है और वन पार्ट जो है सैंड मिक्स की है इसमें, और वन पार्ट मैंने इसमें जो है पत्तों की खार डाली है और इसमें जो मैंने है कोयला भी थोड़ा सा मिक्स किया है। तो ये हमारी फाइनल लेयर है जिसमें हमने जो है अपने प्लांट्स लगाने हैं। आप अपनी तरफ से जो है इसकी थिकनेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कितनी लेयर आपने जो है सॉइल की डालनी है, तो उस हिसाब से आप इसमें लेयर बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं ज़्यादा आपके प्लांट्स बाहर को दिखें तो आप ज़्यादा लेयर बना दें। अगर आप कह रहे हैं आपके प्लांट्स जो हैं थोड़े अंदर ही रहें तो आप कम सॉइल की लेयर डालें। तो ये हमारी सारी लेयर्स लग के तैयार हो चुकी हैं। बस जो अब इनमें प्लांट लगने को बिल्कुल तैयार हैं। बिल्कुल हमारा सारा कुछ रेडी हो चुका है। अब हमने इसमें जो है पहले ही वाटरिंग कर देनी है। बिल्कुल हल्की सी वाटरिंग करें आप, ताकि जो हमारी सॉइल मिक्स है वो सारा जो वाटर है उसमें चला जाए, इसकी नीचे की लेयर तक जो है वाटर सोक हो जाए, इतना पानी आप डाल लें। जब हम इसमें पहले ही वाटरिंग कर देंगे तो इससे क्या होगा, हमारे प्लांट्स भी इजीली लग जाएंगे। और जब प्लांट्स लगने के बाद अगर हम वाटरिंग करते हैं तो वो जो है उनकी रूट्स भी हिल जाती हैं। तो अगर आपके ये साइड से वाटरिंग करते समय जो है अगर आपके गंदा हो जाए तो आप इसे किसी भी ब्रश की हेल्प से ऐसे आप इसे साफ़ कर लें, क्लीन कर सकते हैं आप इसे। इससे जो है हमारा पॉट भी जो है देखने में साफ़ लगता है। तो अब जो मेन बारी आती है प्लांट सिलेक्शन की, क्योंकि ये terrarium है तो हमने इसमें जो है पानी भी कम डालना है, तो ऐसे प्लांट लगाएं जिन्हें जो है पानी की ज़रूरत कम है। तो ये सारे जो मैंने कैक्टस एंड सकुलेंट्स ही सेलेक्ट सेलेक्ट किए हैं इसके लिए। कुछ जेड प्लांट है और मदर ऑफ थाउजेंड है और एक टर्टल वाइन है। इन सबको जो है पानी कम ही चाहिए, तो यही मैं लगाऊंगा। तो पहले आप सबसे पहले जो है होल्स बना लें जहाँ जहाँ आपने जो है प्लांट लगाना है, ताकि आपका प्लांट जो है इजीली लग जाए। इसमें होल बने रहेंगे तो प्लांट हमारा इजीली लग जाता है। थोड़ी सी इसमें जो है दिक्कत आती है क्योंकि जो इसका ऊपर वाला मुंह होता है वो थोड़ा जो है नैरो होता है, तो इसमें थोड़ी सी लगाने में आपको प्रॉब्लम होगी। तो अगर आप होल बना लेंगे पहले ही तो इजीली लग जाएगा। तो ऐसे ही हम सभी बारी बारी करके सभी अपने प्लांट लगा लेंगे इसमें। पीछे की तरफ जो है आप थोड़े बड़े प्लांट ही लगाएं और जो आगे की तरफ है वो थोड़े छोटे लगाएं, तो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। ये मदर ऑफ थाउजेंड का प्लांट है, सिंपली इंसर्ट करते जाएं क्योंकि मिट्टी हमारी सॉफ्ट है ऑलरेडी, तो इजीली लग जाते हैं।
तो अब बारी आती है हमारे इस गोल मटोल क्यूट से कैक्टस की। तो इसको मैंने जो है सॉइल को थोड़ा से हटा दिया है, थोड़ी सी जगह बना दी है, गड्ढा सा बना दिया है और उसमें ही इसकी रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी। बहुत इजीली लग जाता है ये कैक्टस भी। तो इसको गड्ढा बना के एक थोड़ा सा मैंने ऐसे ऊपर से रख दिया है। तो अब जो आगे लगाऊंगा मैं इसके, वो थोड़े मैं जो ये छोटे छोटे बेबी प्लांट्स हैं इन्हें ही लगाऊंगा, क्योंकि आगे से जो है छोटे दिखें और पीछे से जो है बड़े बड़े प्लांट्स हैं वो दिखेंगे तो काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो ये देखिए मैंने सारे ये प्लांट्स लगा दिए हैं। इसमें देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। कैमरे में थोड़ी सी इसकी रिफ्लेक्शन पड़ रही है। तो अब टाइम आता है इस हमारे terrarium को डेकोरेट करने का। तो ये मेरे पास कुछ स्टोन्स और पेबल्स पड़े हैं, तो आप भी इस इसमें जो है अपनी मनपसंद से जहाँ भी आपको स्टोन्स और पेबल्स रखने हैं आप इसमें रख दीजिए। अगर आपके पास स्टोन्स और पेबल्स नहीं है तो आप जो है नॉर्मल इसमें जो बजरी होती है उसे भी रख सकते हैं, या वाइट छोटी छोटी जो है चिप्स होते हैं उसे भी रख लीजिए, वो भी काफ़ी सुंदर लगता है। स्टोन्स और पेबल्स रखने का या बजरी रखने का इसके सैंड के ऊपर, सॉइल के ऊपर दो फ़ायदे हैं। एक तो ये जो है हमारे इसको जो है terrarium को ब्यूटीफुल लुक देगा। दूसरा जो एल्गी लग जाती है, काई लग जाती है सॉइल में, वो नहीं लगेगी। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल क्यूट सा terrarium घर में ही बन के तैयार है। कितना खूबसूरत लग रहा है। अभी इसमें थोड़ी सी रिफ्लेक्शन पड़ रही है इसलिए कैमरे में अच्छे से नहीं आ रहा है, वैसे रियल में देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है ये। तो आप इसे जो है इंडोर भी रख सकते हैं, आउटडोर भी रख सकते हैं। इंडोर अगर रख रहे हैं तो वीक में एक या दो दिन आप इसे जो है ब्राइट लाइट ज़रूर दिखाएं। और वाटरिंग आपने इसमें बहुत कम करनी है क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट पॉट में लगा है, तो हमें बाहर से ही पता लग जाएगा कि अगर सॉइल ड्राई है तब आप इसमें वाटरिंग कर दें। स्प्रे बॉटल से आप इसमें वाटरिंग ना करें क्योंकि ये ग्लास का है तो इसमें जो है पानी के दाग लग सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।